हेलो प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे 10वीं गणित की प्रश्नावली 12.1। तो आइए प्रश्न संख्या 1 से शुरू करते हैं। दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः 19 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर हैं। उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है। यहाँ पर हमें दो छोटे वृत्त दिए हुए हैं, जिसमें से एक की त्रिज्या है 9 सेंटीमीटर, दूसरे की त्रिज्या है 19 सेंटीमीटर। हमें एक बड़े वृत्त की त्रिज्या बतानी है और दिया हुआ क्या है कि उस बड़े वृत्त की जो परिधि है वो उन दोनों छोटे वृत्तों की परिधियों के जोड़ के बराबर है। बड़े वृत्त की परिधि बराबर है दो छोटे वृत्तों की परिधि का जोड़ का योग 2 पाई आर. यहाँ पर जो बड़ा आर लिया हमने, बड़े वृत्त की त्रिज्या ली हमने, जिसको हमने दर्शा दिया आर से। ये हमारे पास तो परिधि इसकी हो जाएगी 2 पाई आर, क्योंकि वृत्त की परिधि का सूत्र होता है 2 पाई आर. ये बराबर है दो छोटे वृत्तों की परिधियों के जोड़ के बराबर। तो पहले वाले वृत्त की परिधि हो जाएगी 2 पाई आर, यहाँ पर आर हमारे पास है 19 जमा दूसरा वृत्त है इसकी परिधि हो जाएगी 2 पाई आर, जहाँ पर आर हमारे पास है 9। इसको सोल्व करेंगे, 2 पाई आर बराबर 38 पाई जमा 18 पाई। यहाँ से हम 2 पाई लेंगे कॉमन, यहाँ 2 पाई आर है, इसमें 2 पाई कॉमन लेंगे, अंदर बचेगा हमारे पास 19 जमा 9। 2 पाई से 2 पाई कैंसिल हो जाएगा, आर बराबर होगा 19 जमा 9 बराबर 28। तो जो बड़ा वृत्त है उसकी त्रिज्या हमारे पास आ जाएगी 28 सेंटीमीटर। प्रश्न संख्या 2 है, दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः 8 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर हैं। इस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के योग के बराबर है। यानी हमें दो छोटे वृत्त दिए हुए हैं जिनकी त्रिज्याएं हैं 6 और 8 सेंटीमीटर। एक बड़ा वृत्त है उसकी त्रिज्या हमें ज्ञात करनी है और दिया है कि उस बड़े वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो दोनों छोटे वृत्तों के क्षेत्रफल के योग के बराबर है। तो हमने मान लिया ये हमारे पास दो वृत्त हैं, 6 सेंटीमीटर त्रिज्या और 8 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले। ये एक बड़ा वृत्त है जिसकी त्रिज्या हमने मान ली आर। हमें इस वृत्त की त्रिज्या आर का मान निकालना है और दिया है कि इसका जो क्षेत्रफल है वो इन दोनों के क्षेत्रफल के योग के बराबर है। बड़े वृत्त का क्षेत्रफल बराबर दो छोटे वृत्तों के क्षेत्रफल का योग, दो छोटे वृत्तों के क्षेत्रफल का योग। तो बड़े वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे हम। सूत्र क्या होता है हमारे पास, पाई are square. Pi are यहाँ पर है बड़ा are, pi are square बराबर पाई आर यहाँ पर है 8, तो 8 का वर्ग जमा। अब इस वृत्त का क्षेत्रफल ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, यहाँ पर आर त्रिज्या हमारे पास है 6, तो 6 का वर्ग। यहाँ से हम पाई कॉमन ले लेंगे इस साइड से, यहाँ पर है पाई आर का वर्ग बराबर, इसमें पाई कॉमन लेंगे बाहर, अंदर बचेगा 8 का वर्ग जमा 6 का वर्ग, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, आर स्क्वायर बराबर 64 जमा 36, और ये हमारे पास आ जाएगा 100। आर स्क्वायर का मान है 100 के बराबर, 100 को हम लिख सकते हैं 10 का वर्ग। यहाँ से हमारे पास दोनों तरफ वर्गमूल करेंगे, वर्गमूल करने के बाद आर का मान आ जाएगा 10। त्रिज्या जो आर है वो बराबर आएगी 10 सेंटीमीटर के, यानी बड़े वृत्त की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर हो जाएगी, और यही हमें इसमें ज्ञात करनी थी। प्रश्न संख्या 3 को पढ़ते हैं। आकृति में एक तीरंदाजी लक्ष्य को दर्शाती है। ये जो आकृति है ये एक तीरंदाजी लक्ष्य को दर्शा रही है, जिसमें केंद्र से बाहर की ओर 5 क्षेत्र गोल्ड, रेड, ब्लू, ब्लैक और वाइट चिन्हित हैं, जिनसे अंक अर्जित किए जा सकते हैं। गोल्ड अंक वाले क्षेत्र का व्यास 21 सेंटीमीटर है तथा प्रत्येक अन्य पट्टी 10.5 सेंटीमीटर चौड़ी है। अंक प्राप्त कराने वाले इन पांचों क्षेत्रों में से प्रत्येक का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये हमारे पास अंदर का जो क्षेत्र है ये है गोल्ड, ये दूसरा क्षेत्र है जो ये है रेड, ये ब्लू, ये ब्लैक और ये वाइट। इस तरह से ये 5 लक्ष्य हैं। प्रत्येक जो पट्टी है, इन प्रत्येक पट्टी की जो चौड़ाई है वो है 10.5 सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, ये और ये सब है 10.5 सेंटीमीटर प्रत्येक। अंदर का जो गोल्ड का क्षेत्र है उसका जो व्यास है वो है 21 सेंटीमीटर, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये हमारे पास है 21 सेंटीमीटर। हमें प्रत्येक क्षेत्र का क्षेत्रफल निकालना है। गोल्ड क्षेत्र का व्यास हमें दे रखा है 21 सेंटीमीटर, तो यहाँ से हमारे पास त्रिज्या हो जाएगी 21/2, क्योंकि त्रिज्या व्यास की आधी होती है, 10.5 सेंटीमीटर। क्षेत्रफल गोल्ड, अब ये जो गोल्ड वाला क्षेत्र है ये एक वृत्त है और वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर हमारे पास जो आर त्रिज्या है वह यहाँ से लेकर यहाँ तक वो है 10.5, तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वायर 10.5 गुणा 10.5, और ये हमारे पास आएगा 346.5 वर्ग सेंटीमीटर फल। तो रेड के लिए जो हमारी त्रिज्या हो जाएगी वो यहाँ से लेकर के और यहाँ तक की होगी। तो 10.5 ये है और 10.5 इस पट्टी की चौड़ाई है। तो हमारे पास जो त्रिज्या होगी रेड वाले के लिए वो हो जाएगी 21 सेंटीमीटर। तो ये एरिया हमारे पास आएगा यहाँ तक। जो 21 सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर के हम जो क्षेत्रफल निकालेंगे उसके अंदर एरिया आएगा रेड का भी और साथ में गोल्ड का भी, क्योंकि केंद्र से हम दूरी मापी हमने, ये केंद्र है और ये हमारी त्रिज्या यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक की दूरी 21 सेंटीमीटर है। तो उसके अंदर ये पूरा कवर होगा, गोल्ड भी और रेड भी। तो उसमें से हम घटा देंगे गोल्ड का तो रेड का बच जाएगा। क्षेत्रफल गोल्ड जमा रेड की 21, तो 21 गुणा 21 ये हो जाएगा 1386 वर्ग सेंटीमीटर। ये क्षेत्रफल हमारे पास गोल्ड और रेड दोनों का हमें निकालना है, सिर्फ रेड का। तो क्षेत्रफल रेड वाला जो क्षेत्र है उसका क्षेत्रफल हो जाएगा, इसके अंदर से हम घटा देंगे किसका, गोल्ड का, और गोल्ड का हमने ऊपर निकाला था 346.5, तो यहाँ से हमारे पास बच जाएगा 1039.5 वर्ग सेंटीमीटर। ये हमारे पास रेड का क्षेत्रफल हो जाएगा। इसी प्रकार अब हम आगे निकालेंगे ब्लू का। तो ब्लू का क्षेत्रफल निकालेंगे तो हमारे पास त्रिज्या होगी यहाँ से लेकर के और यहाँ तक की 10.5 जमा 10.5 जमा 10.5, ये हमारे पास हो जाएगी 31.5। 31.5 लेकर के हम जो क्षेत्रफल निकालेंगे वो आएगा हमारे पास यहाँ तक का क्षेत्रफल गोल्ड, रेड जमा ब्लू, तीनों का 22/7 पाई are square. Are यहाँ पर त्रिज्या हमारे पास हो जाएगी 10.5 जमा 10.5 जमा 10.5, तीन बार जुड़ेगी ये, तो ये हमारे पास आएगी 31.5। तो पाई are square 31.5 गुणा 31.5, यहाँ से हमारे पास ये हो जाएगा 3118.5 वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल ब्लू। तो इसमें से हम इस टोटल में से घटा देंगे गोल्ड और रेड का। टोटल हमारे पास है 3118.5, इसमें से घटाएंगे गोल्ड प्लस रेड, तो घटा कर देंगे 1386 और ये हमारे पास आ जाएगा 1732.5 वर्ग सेंटीमीटर। इसी प्रकार अब हम निकालेंगे क्षेत्रफल ब्लैक का। तो ब्लैक के लिए हमारे पास त्रिज्या हो जाएगी यहाँ से लेकर के और यहाँ तक क्षेत्रफल गोल्ड, रेड, ब्लू और ब्लैक, ये हमारे पास हो जाएगा 22/7 पाई are square. अब ब्लैक के लिए जो त्रिज्या है वो हो जाएगी 10.5, कितनी बार, 4 बार, तो वो बन जाएगी हमारे पास 42। तो are square तो 42 गुणा 42, ये आ जाएगा 5544 वर्ग सेंटीमीटर। ब्लैक रीजन का, ब्लैक क्षेत्र का बराबर हो जाएगा। इस टोटल में से हम घटा देंगे उन तीनों का। टोटल हमारे पास आया था 5544 घटा 3118.5, ये इसमें से घटा देंगे, ये हमारे पास बचेगा 2425.5 वर्ग सेंटीमीटर। इसी प्रकार हम क्षेत्रफल निकालेंगे वाइट का। तो वाइट के केस में हमारे पास तो त्रिज्या हो जाएगी, वो हो जाएगी यहाँ से लेकर के और यहाँ तक 1 2 3 4 5, 5 बार 10.5 जुड़ेगा।
पांचों का क्षेत्रफल ये बराबर हो जाएगा 22/7 पाई are square. यहाँ पर हमारे पास त्रिज्या है 52.5, तो 52.5 का वर्ग ये हमारे पास आ जाएगा 8662.5 वर्ग सेंटीमीटर। ये क्षेत्रफल हमारे पास आया है इन पांचों क्षेत्र का, हमें निकालना था सिर्फ वाइट का। तो क्षेत्रफल वाइट ये हमारे पास होगा, इसमें से हम घटा देंगे बाकी चार का, तो ये उसमें से घटा देंगे, ये हमारे पास बच जाएगा 3118.5 वर्ग सेंटीमीटर। तो इस प्रकार हमने पांचों क्षेत्र का क्षेत्रफल निकाल दिया। प्रश्न संख्या 4 को पढ़ते हैं। किसी कार के प्रत्येक पहिए का व्यास 80 सेंटीमीटर है। यदि यह कार 66 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है तो 10 मिनट में प्रत्येक पहिया कितने चक्कर लगाएगा? तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि सबसे पहले हम ये निकालेंगे कि पहिया एक चक्कर में कितनी दूरी तय करता है। तो उस एक चक्कर में उसने कितनी दूरी तय की, हम पहले वो निकालेंगे। तो पहिए द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी बराबर होती है पहिए की परिधि। इस बात को आपने ध्यान में रखना है कि पहिए द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी होगी पहिए की परिधि, जो बराबर होगी 2 पाई आर के। तो यहाँ से पहिए की त्रिज्या हो जाएगी हमारे पास 80/2 40 सेंटीमीटर। कार की गति, कार की जो गति है, कार की जो चाल है वो है 66 किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ पहले हम निकालेंगे कि पहिया एक चक्कर में कितनी दूरी तय करता है। पहिए द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी वो बराबर होगी पहिए की परिधि, पहिए की परिधि यानी 2 पाई आर. तो यहाँ से हमारे पास ये हो जाएगा 1760/7 सेंटीमीटर, ये हो जाएगी पहिए द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी। अब हम यहाँ पर ये निकालेंगे कि पहिया है वो 10 मिनट में कितनी दूरी तय करता है, या ये कहें कि 10 मिनट में कार द्वारा तय की गई दूरी कितनी है। जितनी कार द्वारा तय दूरी है उतनी ही पहिए द्वारा तय दूरी होगी। तो यहाँ पर हम सबसे पहले निकालेंगे कि 10 मिनट में पहिए ने कितनी दूरी तय की। 60 मिनट में तय की गई दूरी एक घंटे में दे रखी है 60 मिनट में, वो हमारे पास है 66 किलोमीटर। इसको हम बदल लेते हैं मीटर में, तो ये हो जाएगा 66,000 मीटर, क्योंकि 1 किलोमीटर में होते हैं 1000 मीटर। अब 1 मिनट में तय की गई दूरी एक एक नियम से निकालेंगे हम, 66,000 बटे 60, और हमें निकालनी है 10 मिनट में, तो 10 मिनट में तय की गई दूरी वो हमारे पास हो जाएगी, यहाँ से इसको हम हल करेंगे, ये हमारे पास आएगा 11,000 मीटर। 1760 बटे 7, इसको बदलेंगे मीटर में, 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, तो सेंटीमीटर को हमें बदलना है मीटर में, तो इसको हम 100 से क्या कर देंगे भाग, तो ये हमारे पास आ जाएगा 176 बटे 70 मीटर। अब इतना करने के बाद हमें इसमें जो निकालना है वो निकालना है कि 10 मिनट में प्रत्येक पहिया कितने चक्कर लगाएगा। अभी हमने जो निकाला है वो है 10 मिनट में पहिए द्वारा तय की गई दूरी, जबकि हमें निकालने हैं चक्कर। को हमें दिया हुआ है कि पहिए द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी बराबर इतनी, तो इसको हम उल्टा करके लिखेंगे, ये बराबर हो जाएगी एक चक्कर, इतनी दूरी तय करने में उसने एक चक्कर लगाया है। अब हमें बताना ये है कि उसने दूरी तय की है 10 मिनट में 11,000 मीटर, तो 11,000 मीटर दूरी तय करने में पहिए ने कितने चक्कर लगाए, ये हमें बताना है। क्योंकि पूछा हमसे है कि 10 मिनट में प्रत्येक पहिया कितने चक्कर लगाएगा, तो हमने ये पता कर लिया कि 10 मिनट में उसने दूरी तय की है 11,000 मीटर। दूरी तय करने में पहिए द्वारा लगाए गए चक्करों की संख्या जो हमें निकालनी है, ये हमारे पास हो जाएगा 70 बटे 176 गुणा 11,000। इसको हम सोल्व करेंगे, ये आएगा हमारे पास 4,375। तो ये हल करने पर हमारे पास आ जाएगा 4,375। इतने चक्कर वो 10 मिनट में लगाएगा। प्रश्न संख्या 5 है, निम्नलिखित में से सही उत्तर चुनिए और अपने उत्तर का औचित्य दीजिए। एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर हैं, तो उस वृत्त की त्रिज्या क्या होगी? हमें यहाँ पर 4 ऑप्शन दिए हुए हैं, 4 उत्तर, हमें सही उत्तर का चयन करना है। तो देखिए यहाँ से हमें जो दिया हुआ है उसको लेके चलते हैं।
वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल दोनों बराबर हैं, तो पहले वृत्त का परिमाप बराबर है वृत्त का क्षेत्रफल। वृत्त का परिमाप क्या हो जाएगा? ये हमारे पास एक ही वृत्त है जिसका परिमाप और क्षेत्रफल आपस में बराबर है। तो वृत्त का परिमाप होता है, वृत्त का परिमाप या वृत्त की परिधि कहेंगे हम। तो यहाँ से वृत्त का परिमाप हो जाएगा 2 पाई आर बराबर वृत्त का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। ये दोनों बराबर हैं, तो यहाँ से हमारे पास पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, आर से ये वर्ग कट जाएगा, यहाँ पर बचेगा 2 बराबर आर, मतलब आर बराबर 2। तो हमारे पास वृत्त की जो त्रिज्या है वो हो जाएगी 2 सेंटीमीटर या 2 मात्रक, क्योंकि यहाँ पर हमें इकाई नहीं दे रखी तो 2 मात्रक हो जाएगी। त्रिज्या का मान हम 2 रख के देखेंगे तो वृत्त का परिमाप क्या होगा? अगर हम त्रिज्या को 2 लेते हैं तो वृत्त का परिमाप हो जाएगा 2 गुणा पाई गुणा आर, आर हमारे पास त्रिज्या 2, ये हमारे पास आएगा 88/7 मात्रक पाई आर स्क्वायर। तो पाई का मान हमारे पास है 22/7, त्रिज्या हमारे पास 2, तो 2 गुणा 2, यहाँ से ये आएगा 88/7 मात्रक। तो इस प्रकार दोनों हमारे पास क्या है, बराबर। तो यहाँ पर त्रिज्या हो जाएगी वृत्त की 2 मात्रक। तो ऑप्शन हमारा जो ए है वो सही हो जाएगा।